ओम नमः शिवाय। जय शंभु नारायण। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम शिव तांडव स्तोत्र बोलना सीखेंगे, वो भी बिल्कुल सरलता के साथ, क्योंकि शिव तांडव स्तोत्र ऐसा है जिसको प्रत्येक व्यक्ति बोलना चाहता है। प्रत्येक व्यक्ति सुनने के बाद उसके मन में ये इच्छा जागृत होती है, काश काश मैं भी बोल पाता। लेकिन ये इतना हार्ड है कि सबके लिए बोल पाना संभव नहीं है। तो आज के इस वीडियो में हम शिव तांडव स्तोत्र को बड़ा ही सरलता के साथ सीखेंगे, बोलेंगे भी। ये मुझे विश्वास है कि आप मेरे साथ साथ बोलना आज सीख लेंगे और कल से गाना भी शुरू कर देंगे, क्योंकि शिव तांडव स्तोत्र एक ऐसा स्तोत्र है जिससे बाबा शंभू नारायण भोलेनाथ सबसे जल्दी और सबसे ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। विशेष बात यह है कि इस वीडियो में हम हिंदी अर्थ भी जानेंगे, जो कि बहुत कम आपको बहुत रेयर देखने को मिलेगा, जहां पर मैं संस्कृत पढ़ने में ही लोगों को नहीं होता है तो हिंदी अर्थ कहां से जान पाएंगे। इसके पीछे की जो कथा है छोटी सी, वो ये है कि मान्यता ये है कि शिव भक्त रावण ने कैलाश पर्वत ही उठा लिया था और जब पूरे पर्वत को ही लंका ले चलने को उद्धत हुआ, उस समय अपनी शक्ति पर पूर्ण अहंकार भाव में था। महादेव को उनका यह अहंकार पसंद नहीं आया तो भगवान शिव ने अपने पैर के अंगूठे से तनिक सा जो दबाया तो कैलाश फिर जहां था वहीं अवस्थित हो गया। शिव के अन्य भक्त रावण का हाथ, शिव के अनन्य भक्त रावण का हाथ दब गया और वह अंतर्नाद कर उठा, शंकर शंकर, अर्थात क्षमा करिए क्षमा करिए, और स्तुति गाने लगा, जो कालांतर में शिव तांडव स्तोत्र कहलाया। शिव तांडव से शिव इतना खुश हो गए कि आशुतोष भगवान भोलेनाथ ने न केवल रावण को सकल समृद्धि और सिद्धि से युक्त सोने की लंका वरदान में दे दी, अपितु संपूर्ण ज्ञान विज्ञान और अमर होने का वरदान भी दे दिया। कहा जाता है कि शिव तांडव स्तोत्र सुनने मात्र से ही व्यक्ति जो है संपत्ति, समृद्धि और संतानादि प्राप्त कर लेता है। इस स्तोत्र की भाषा अनुपम है और जटिल है, पर महाविद्वान रावण ने इसे कुछ पलों में ही बना दिया। शिव स्तुति और प्रसन्नता में यह स्तोत्र रामबाण काम करता है। तो इस स्तोत्र को जो सुनता है उसको संतान, विद्या, बुद्धि, समृद्धि प्राप्त हो जाती है, और जो इस स्तोत्र को सीखना, बोलना सीख लेगा और गाना शुरू कर देगा, अंदाजा लगा सकते हैं कि उसको क्या क्या जीवन में प्राप्त हो सकता है। तो आइए हम इस स्तोत्र को सबसे पहले पढ़ना सीखें, और पढ़ना ही नहीं सीखेंगे, उसके हिंदी अर्थ को भी समझेंगे, ताकि उसमें स्तोत्र में उस लाइन में क्या कहा गया है हम समझ पाएँ और उस भाव से बाबा शंभू की, भोलेनाथ की जो है सो महिमा का वर्णन कर पाएँ, उनको खुश कर पाएँ। तो आइए शुरू करते हैं।
श्रीरावण विरचितं शिवताण्डव स्तोत्रम्। जटाटवी गलज्जलप्रवाह पावितस्थले गले बलम्ब्यलम्बितां भुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमन्निनादबड्डमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिवः शिवम्।
इसका अर्थ है कि जिन शिवजी की सघन वन रूपी जटा से प्रवाहित हो रही गंगा जी की धाराएं उनके कंठ को प्रक्षालित होती हैं, जिनके जिनके गले में बड़े एवं लंबे सर्पों की मालाएं लटक रही हैं तथा जो शिवजी डम डम डमरू बजाकर प्रचंड तांडव करते हैं, वे शिवजी हमारा कल्याण करें।
जटाकटाह सम्भ्रम भ्रमन्निलिम्पनिर्झरी विलोलवीचिवल्लरी विराजमानमूर्धनि धग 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 ज्वलल ललाट पट्ट पावके किशोर चंद्रशेखरे रतिः प्रतीक्षणं मम।
जिन शिवजी के जटाओं में अति वेग से विलासपूर्वक भ्रमण कर रही देवी गंगा की लहरें उनके शीश पर लहरा रही हैं, जिनके मस्तक पर अग्नि की प्रचंड ज्वालाएं धधक धधक करके प्रज्वलित हो रही हैं, उन बाल चंद्रमा से विभूषित शिवजी में मेरा अनुराग प्रतिक्षण बढ़ता रहे।
धरा धरेन्द्र नन्दिनी विलास बन्धु बन्धुरस्फुरद्दिगन्त सन्तते प्रमोदमान मानसे कृपा कटाक्ष धोरणि निरुद्ध धरापदे क्वचेद्दिगम्बरे मनो विनोदमे तु वस्तुनि।
जो पर्वतराज सुता यानी कि पार्वती जी के विलासमय रमणीय कटाक्षों में परम आनंदित चित्त रहते हैं, जिनके मस्तक में संपूर्ण सृष्टि एवं प्राणीगण वास करते हैं तथा जिनके कृपा दृष्टि मात्र से भक्तों की समस्त विपत्तियां दूर हो जाती हैं, ऐसे दिगंबर यानी कि आकाश को वस्त्र समान धारण करने वाले शिव जी की आराधना में मेरा चित्त सर्वदा आनंदित रहे।
जटाभुजङ्गपिङ्गलस्फुरत्फना मणिप्रभा कदम्बकुङ्कुमद्रव प्रलेप्तदिग्बधो मुखे। मदान्धसिन्धुरस्फुरत् त्वगुत्तरीयमेदुरे मनो विनोदमद्भुतं बिभर्तु भूतभर्तरि।
मैं उन शिव जी की भक्ति में आनंदित रहूं जो सभी प्राणी की या जो सभी प्राणियों के आधार एवं रक्षक हैं, जिनके जटाओं में लिपटे सर्पों के फन की मणियों के प्रकाश पीले वर्ण प्रभा, प्रभा समूह स्वरूप केसर के कृति में या कृति से दिशाओं को प्रकाशित करते हैं और जो गज चर्म से विभूषित हैं, ऐसे शंभु को मैं प्रणाम करता हूँ।
सहस्रलोचना प्रभृति शेषलेखशेखरा प्रसूनधूलिधोरणि विधूसराङ्घ्रिपीठभुः। भुजङ्गराजमालया निबद्धजाटजूटकः श्रियै चिराय जायतां चकोरबन्धुशेखरः।
जिन शिव जी का चरण इंद्र, विष्णु आदि देवताओं के मस्तक के पुष्पों के धूल से रंजित है, जिन्हें देवतागण अपने सिर के पुष्प अर्पण करते हैं, जिनकी जटा पर लाल सर्प विराजमान है, जो चंद्रशेखर हमें चिरकाल के लिए, वो चंद्रशेखर हमें चिरकाल के लिए संपदा प्रदान करे।
ललाटचत्वरज्वल धनञ्जयस्फुलिङ्गभा निपीतपञ्चसायकं नमन्निलिम्पनायकम्। सुधामयूखलेखया विराजमानशेखरं महाकपालिसम्पदे शिरोजटालमस्तु नः।
जिन शिव जी ने इंद्रादि देवताओं का गर्भ दहन करते हुए कामदेव को अपने विशाल मस्तक की अग्नि ज्वाला से भस्म कर दिया तथा जो सभी देवों द्वारा पूज्य हैं तथा चंद्रमा और गंगा द्वारा सुशोभित हैं, वे मुझे सिद्धि प्रदान करें।
कराल भालपट्टिका धग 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 ज्वला धनञ्जयाधरे कृता प्रचण्ड पञ्चसायके। धराधरेन्द्रनन्दिनी कुचाग्रचित्रपत्रका प्रकल्पनैकशिल्पिनी त्रिलोचने रतेर्मम।
जिनके मस्तक से धक धक करती प्रचंड ज्वाला ने कामदेव को भस्म कर दिया तथा जो शिव जो शिव पार्वती जी के स्तन के अग्रभाग पर चित्रकारी करने में अति चतुर हैं। यहाँ पार्वती प्रकृति है तथा चित्रकारी सृजन है। उन शिव जी में मेरी प्रीति अटल हो।
नवीन मेघमण्डले निरुद्धोर्धरस्फुरत् नवीन मेघमण्डले निरुद्धदुर्धरस्फुरत् कुहो निशीथिनी तमः प्रबन्धबन्धुकन्धरा।
निलिम्पनिर्झरीधरस्तनोतु कृत्यसिन्धुरः कलानिधानबन्धुरः श्रियं जगद्धुरन्धरः।
जिनका कंठ नवीन मेघों की जटाओं से परिपूर्ण अमावस्या की रात्रि के समान काला है, जो कि गज चर्म, गंगा एवं बालचंद्र द्वारा शोभायमान है तथा जो कि जगत का बोझ धारण करने वाले हैं, वे शिवजी हमें सभी प्रकार की संपन्नता प्रदान करें।
प्रफुल्लनीलपङ्कज प्रपञ्चकालिमच्छटा विडम्बिकण्ठकन्धरा रुचिप्रबन्धकन्धरम्। स्मरच्छिदं पुरच्छिदं भवच्छिदं मखच्छिदं गजच्छिदान्धकच्छिदं तमन्तकच्छिदं भजे।
जिनका कंठ और कंधा पूर्ण खिले हुए नील कमल की फैली हुई सुंदर श्याम प्रभा से विभूषित है, जो कामदेव और त्रिपुरासुर के विनाशक हैं, संसार के दुखों के काटने वाली दक्ष यज्ञ विनाशक गजासुर एवं अंधकासुर के संहारक हैं तथा जो मृत्यु को भी वश में करने वाले हैं, मैं उन शिव जी को भजता हूँ।
अखर्ब सर्वमङ्गला कलाकदम्बमञ्जरी रसप्रवाहमाधुरी विजृम्भना मधुव्रतम्। स्मरान्तकं पुरान्तकं भवान्तकं मखान्तकं गजान्तकान्धकान्तकं तमन्तकान्तकं भजे।
जो कल्याणमय अविनाशी समस्त कलाओं के रस का आस्वादन करने वाले हैं, जो कामदेव को भस्म करने वाले हैं, त्रिपुरासुर, गजासुर, अंधकासुर के संहारक, दक्ष यज्ञ विनाशक तथा स्वयं यमराज के लिए भी यम स्वरूप हैं, मैं उन शिव को भजता हूँ।
जया त्वदभ्रबिभ्रमा भ्रमद्भुजङ्गमस्फुरत् धगद्धगद्विनिर्गम करालभालहव्यवाट्। धीमे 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 ध्वनन् मृदङ्गतुङ्गमङ्गला ध्वनिक्रमा प्रवर्तिता प्रचण्डताण्डवः शिवः।
अत्यंत वेग से भ्रमण कर रहे सर्पों के फुफकार से क्रमशः ललाट में बढ़ी हुई प्रचंड अग्नि के मध्य मृदंग की मंगलकारी उच्च धीम धीम की ध्वनि के साथ तांडव नृत्य में नील लीन शिवजी सर्व प्रकार सुशोभित हो रहे हैं।
दृखद्विचित्रतल्पयोर्भुजङ्गमौक्तिकस्रजोः गरिष्ठरत्नलोष्ठयोः सुहृद्विपक्षपक्षयोः। तृणारविन्दचाक्षुखोः प्रजामहे महेन्द्रयोः समं प्रवर्तयन् मनः कदा सदा शिवं भजे।
कठोर पत्थर एवं कोमल शैया, सर्प एवं मोतियों की माला, बहुमूल्य रत्न एवं मिट्टी के टुकड़ों, शत्रु एवं मित्रों, राजाओं तथा प्रजाओं, तिनकों तथा कमलों पर समान दृष्टि रखने वाले भगवान शिव को मैं भजता रहूं।
कदा निलिम्पनिर्झरी निकुञ्जकोटरे वसन् विमुक्तदुर्मतिः सदा शिरस्थमञ्जलिं वहन्। विमुक्तलोललोचनो ललामभाललग्नकः शिवेति मन्त्रमोच्चरन् कदा सुखी भवाम्यहम्।
कब मैं गंगा जी के कच्छार गुंज में निवास करता हुआ निष्कपट हो सिर पर अंजलि धारण कर चंचल नेत्रों तथा ललाट वाले शिव जी का मंत्रोच्चारण करते हुए अक्षय सुख को प्राप्त करूंगा।
इमं हि नित्यमेव मुक्त मुत्तमोत्तमं स्तवं पठन् स्मरन् ब्रुवन् नरो विशुद्धिमेति सन्ततम्।
हरे गुरौ सुभक्तिमासु याति नान्यथा गतिं। विमोहनं हि देहिनां सुशङ्करस्य चिन्तनम्।
इस उच्चतम शिव तांडव स्तोत्र को जो नित्य पढ़ता है अथवा श्रवण करने मात्र से ही प्राणी पवित्र हो जाता है, परम गुरु शिव में स्थापित हो जाता है तथा सभी प्रकार के भ्रमों से मुक्त हो जाता है।
पूजावसान समये दशवक्त्रगीतं यः शम्भुपूजनमिदं पठते प्रदोषे। तस्य स्थिरां रथगजेन्द्रतुरङ्गयोक्तां लक्ष्मीं सदैव सुमुखीं प्रददाति शम्भुः।
प्रातः शिव पूजन के अंत में इस रावण कृत शिव तांडव स्तोत्र के गान से आपके घर में सदैव लक्ष्मी का वास रहेगा, लक्ष्मी स्थिर रहेंगी। आपको रथ, गाड़ी, घोड़ा, बंगला, धन, दौलत, पुत्र सब कुछ प्राप्त होगा। या यूं कहूं तो आपको संपदा कभी भी कमी नहीं होगी, हमेशा संपदा से आप सर्वदा युक्त रहेंगे। यही जो है सो इस शिव तांडव स्तोत्र का अर्थ हुआ।
श्रीरावण विरचितं शिवताण्डवस्तोत्रं सम्पूर्णम्।
रावण के द्वारा रचा हुआ शिव तांडव स्तोत्र संपूर्ण हुआ। तो मित्रों, उम्मीद करता हूं कि आज के बाद आपको शिव तांडव स्तोत्र पढ़ने में और उसका अर्थ समझने में दिक्कत नहीं होगा, आपको कहीं दूसरे से पूछने की आवश्यकता नहीं होगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आया, हमारी मेहनत पसंद आई, इस वीडियो को बनाने में हमें दो तीन दिन लग गए, अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने सभी दोस्तों के साथ, हिंदू धर्म अथवा जो भी धर्म के लोग हैं जो इसमें विश्वास रखते हैं उन सभी के साथ शेयर करें और उन सभी को पढ़ना जरूर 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 सिखाएं। अगर आपको अच्छा लगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले समय में आपको और भी बेहतर और भी अच्छे तरीके से अच्छा अच्छा स्तोत्र और हिंदू धर्म से जुड़ी हुई सारी की सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। चलिए, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम, जय शंभू नारायण।